नमस्कार दोस्तों, रीट के लिए हिंदी व्याकरण एनसीईआरटी प्लस आरबीएसई के अनुसार हमारी ये क्लासें चलेगी मित्रों, जिसके अंदर थ्योरी हम अलग देख रहे हैं। आज हम जो क्लास लेकर आए हैं इसके अंदर हम देखेंगे प्रश्न उत्तर, शब्द रूपांतरण, मतलब काल, लिंग, वचन और कारक, इनसे रिलेटेड जिस प्रकार के प्रश्न एग्जाम के अंदर आते हैं, कक्षा छह से लेकर कक्षा बारह तक की जो हिंदी की व्याकरण की बुक चलती है उसके अंदर किस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलते हैं, वो सभी क्वेश्चन है, सत्तर परसेंट रहेंगे, सभी टॉपिक के रहेंगे इनके, वो इस क्लास के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और इसके साथ ही जैसे संधि और समास के हमने क्वेश्चन पहले देख लिए थे, अब आगे हैं जो हर एक टॉपिक है हिंदी व्याकरण का रीट के लिए complete RBSE plus NCERT base के ऊपर मैं कंप्लीट आपको क्वेश्चन आंसर है वो प्रतिदिन एक क्लास के माध्यम से जरूर करवाऊंगा दोस्तों। इसलिए जो भी नए साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों आज की इस क्लास की ओर। बहुत अच्छा टॉपिक है शब्द रूपांतरण, काल, लिंग, वचन और कारक, चार टॉपिक है। चार टॉपिकों में से आप पेपर के अंदर इनमें से कोई सा भी दो टॉपिक है उनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को हराया था, वाक्य में काल है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को हराया था, चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए यहां पे कौन सा काल है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को हराया था, मतलब पहली बात यहां पर, पहली बात यहां पर कि यहां पर है कौन सा काल, आपको यह देखना है, काल कौन सा है वो आपको बताना है। तो था यानी भूतकाल की बात हो रही है, बात किसकी कर रहे हैं यहां पे, भूतकाल की बात कर रहे हैं मित्रों। अब यहां पे आती है मित्रों जो भूतकाल है उसके प्रकार होते हैं छह, उसके प्रकार होते हैं छह, जिनमें सामान्य भूतकाल, जब क्रिया अभी बीते समय ही में संपन्न होती है उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। दूसरा है अपूर्ण भूतकाल, जब क्रिया के भूतकाल में लगातार होने का बोध यानी भूतकाल में जारी रहे उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। आगे देखिए पूर्ण भूतकाल तीसरा भेद है, जब क्रिया बीते समय में पूर्णतया संपन्न हो जाए उसको कहते हैं पूर्ण भूतकाल। अब संदिग्ध की अगर हम बात करें तो जहां पर हमें भूतकाल के अंदर क्रिया के संदेह पर हो, क्रिया के होने पर या बीते समय में होने में क्या हो, संदेह हो, वहां पर संदिग्ध होगा। हेतु हेतुमद, ये सबसे इंपॉर्टेंट रहता है पांचवा काल। इसमें जब भूतकाल की क्रिया संपन्न ना हो और वाक्य में संयोजक शब्द जुड़ा हुआ हो वहां पर हेतु हेतुमद होगा।
और छठवां भेद रहता है आसन भूतकाल। आसन का अर्थ होता है निकट, यानी भूतकाल की जो क्रिया है वो अभी अभी संपन्न होती है, उसे आसन भूतकाल कहते हैं। अब यहां पर देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को हराया था। यहां पर कौन सा भूतकाल है? हराया था, मतलब पूर्ण भूतकाल है। क्या है? जो कार्य था भूतकाल में हो चुका है। आगे चलिए नेक्स्ट में, कारक के कुल कितने भेद हैं? अब चलिए मित्रों, कारक के कुल कितने भेद होते हैं मित्रों? कारक के कुल कितने भेद होते हैं? आठ भेद होते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है यहां पर याद रख लेना। पहला भेद है कर्ता, कर्ता कारक, चिन्ह होता है ने, कर्ता ने। दूसरा है कर्म, कर्म चिन्ह होता है को। तीसरा भेद होता है आपका करण, करण का चिन्ह होता है से या के द्वारा, से या के द्वारा। चौथा आता है आपके संप्रदान, संप्रदान कारक, संप्रदान जिसका होता है के लिए। देखिए कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, आपके चार भेद हो गए। आगे चलिए पांचवा जो आपका आएगा वो आएगा अपादान, और अपादान का भी चिन्ह क्या है? से है। यहाँ पे करण का भी से है, अपादान का भी से है, लेकिन जो अपादान कारक होता है इसके अंदर आपको क्या मिलेगा? यहां पर विच्छेद का भेद मिलेगा। जैसे पत्ता, पेड़ से पत्ता टूटा, अलग होने का भाव, विच्छेद का भाव मिलेगा यहां पर वाक्य के अंदर। आगे हम छठे की बात करें तो छठवां हमारा कारक आता है संबंध कारक, जिसके चिन्हों की अगर हम बात करें तो का, की, के, ना, नी, ने, ये चिन्ह होते हैं, का, की, का, के, की। सातवां जो हमारा कारक आता है वो आता है अधिकरण, अधिकरण, और अधिकरण के चिन्ह होते हैं मे, पे, पर, ये अधिकरण के चिन्ह है मित्रों, मे, पे, पर। और आठवां जो कारक होता है वो संबोधन होता है, संबोधन कारक, समझे मित्रों। और संबोधन कारक है, इसके अंदर हे, अरे ये चिन्ह मिलेंगे आपको, हे, अरे ये चिन्ह मिलेंगे दोस्तों। तो अब यहां पे हमने देख लिया आठ कारक। अब देखिए आगे वाक्यों के अंदर, आगे प्रश्न आया राम ने पाठ पढ़ा, वाक्य में कारक है। अब यहां पर देखिए राम ने पाठ पढ़ा, यहां पर कारक कौन सा है? देखिए ने, कर्ता ने, तो ने आपका क्या है यहाँ पे? कारक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, श्याम ने गृह कार्य किया, वाक्य में कारक का भेद है। तो देखिए यहां पर श्याम ने गृह कार्य किया, कर्ता ने, यहां पे ने आ रहा है आपका, और ने चिन्ह किसका है? कर्ता का है, तो कौन सा कारक हो गया? कर्ता कारक हो गया। आगे चलिए, राम दूध पीता है, वाक्य में कौन सा कारक है? राम दूध पीता है, कर्ता में कौन सा? राम दूध पीता है, दूध कर्म, कर्म का भाव है यहाँ पे, क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? कर्म पर, तो उसे कर्म कहते हैं। यहां पे कौन सा कारक हो गया? कर्म कारक हो गया।
आगे चलिए नेक्स्ट में, वैभव पेन से लिखता है, वैभव पेन से लिखता है, यहां पे से आ रहा है तो से के अंदर कौन सा कारक होगा? कर्ता ने कर्म को करण से, कौन सा कारक होगा? करण कारक होगा। आगे चलिए, भगत सिंह देश के लिए शहीद हुए, वाक्य में कारक बताइए। भगत सिंह देश के लिए शहीद हुए। अब यहां पर देखिए आप, के लिए आ रहा है, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ये देखिए आपका यहां पर के लिए, तो कौन सा कारक हो गया? संप्रदान कारक हो गया। आगे चलिए, पेड़ से पत्ता गिरता है, वाक्य में कारक है। अब यहां पे चिन्ह तो से का से आ रहा है आपका, अब ऑप्शन दो बचते हैं, करण कारक है या अपादान कारक है, दोनों के चिन्ह है से होते हैं मित्रों। तो यहां पर आपको सोचना है, पेड़ से पत्ता गिरता है मतलब पेड़ से पत्ता अलग हो रहा है, छत से बालक कूदता है, छत से बालक अलग हो रहा है, तो यहां पे अलग का भाव आता है, वहां पर अपादान कारक होगा आपका। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, विकास की पुस्तक वहां पढ़िए, इसमें कारक कौन सा? विकास की, तो बताइए यहां पे की, विकास की पुस्तक वहां पढ़िए, तो का, की, के, ये किसके चिन्ह बताए थे मैंने? का की के संबंध के। यहां पे देखिए विकास की पुस्तक, पुस्तक के साथ विकास का संबंध दर्शाया जा रहा है, मतलब संबंध कारक है यहां पे। दस नंबर वाक्य क्वेश्चन है हमारा, दिनेश छत पर पतंग उड़ा रहा है, वाक्य में कारक है, दिनेश है जो छत पर पतंग उड़ा रहा है। अब यहां पे देखिए पर आ रहा है आपका, और मैंने बताया था आपको मे पे पर, ये किसके होते हैं बताइए मित्रों? ये होते हैं आपके अधिकरण के चिन्ह। तो यहां पे कारक कौन सा हो गया आपका? अधिकरण कारक हो गया। आया ना समझ में? आगे चलिए नेक्स्ट आ रहा है, सूर्य से स्त्रीलिंग रूप बनेगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। सौर, सूर्य, सूर्या, सूर्यन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। पूछा क्या है कि सूर्य से स्त्रीलिंग क्या बनेगा? आप पढ़ते लगेगा तो क्या बनेगा? सूर्या। आगे चलिए नेक्स्ट है, सर्प से स्त्रीलिंग बनेगा। ये ऐसे प्रश्न लेकर आया हूं जो एग्जामों में रिपीट होते हैं। सर्प से स्त्रीलिंग क्या बनेगा मित्रों? देखिए सर्प, सर्प से बनेगा सर्पिणी, ये ऑप्शन बे वाला सर्पिणी, सर्प से सर्पिणी बनेगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये। आगे चलिए नेक्स्ट है बारह नंबर, तितली का लिंग परिवर्तन होगा, तितली का लिंग परिवर्तन कीजिए, तितली का लिंग परिवर्तन करना है। तितली क्या है पहले ये बताओ आप, स्त्रीलिंग। तितली क्या है? स्त्रीलिंग है। अब इसका लिंग यानी पुल्लिंग बनाना है आपको, तो क्या होगा? तितलिनी होगा। क्या होगा? तितलिनी।
क्या सही है मित्रों? तितलिनी नहीं होगा मित्रों, गलत है आपका। तितली है, इसका पुल्लिंग बनाना है हमें तो नर तितली होगा। क्या होगा? नर तितली। आगे चलिए, तेरह नंबर है, किस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है? साधु से साध्वी, चौधरी से चौधराइन, अनाथ से अनाथा, नेता से नेताइन। अब बताइए, आपने पढ़ा बहुत होगा। साधु से साध्वी, चौधरी से चौधराइन, अनाथ से अनाथा, ये तो मेरे को सभी सही लग रहे हैं। लेकिन यहां पर देखिए, कहीं पर आपने नेताइन पढ़ा है क्या? नेत्री जरूर पढ़ा होगा। नेता का नेत्री होता है, तो द ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए, इनमें से कौन से पुल्लिंग शब्द का स्त्रीलिंग रूप बनाया जा सकता है? राष्ट्रपति नहीं बनाया जा सकता। आगे हम बात करें अध्यापक, अध्यापक का बनाया जा सकता है। क्या बनेगा अध्यापक का स्त्रीलिंग? अध्यापिका। क्या बनेगा? अध्यापिका बनेगा मित्रों। ये देखिए आपका मंत्री का नहीं बनेगा, प्रधानमंत्री का नहीं बनेगा। यानी राष्ट्रपति, मंत्री, प्रधानमंत्री, ये ऐसे शब्द है, ये पदनाम है, इनका लिंग परिवर्तन नहीं किया जाता दोस्तों। तो यहाँ पे आपका ब ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए, कि इस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है। अभिनेता का दिया है अभिनेत्री, क्या सही है? सही है मित्रों। विद्वान का विदुषी, ये भी सही है। नपुंसक का बांझ, ये भी सही है। और कमल का कमली, गलत। क्या कमल का कमली होगा? नहीं होगा। इंपॉर्टेंट बन सकता है ये, कमलिनी होगा। क्या होगा? कमलिनी। द ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए सोलह में, कि इस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है। देखिए पहला दिया कवि कवियत्री, क्या सही है ये? देखिए सही है मित्रों। हाथी से हथीनी, ये भी सही है आपका। माली से मालिनी, गलत है, मालिनी नहीं होता, मालिन होता है। माली से मालिन होता है मित्रों। क्या होता है? मालिन। तो आपका सही ऑप्शन यहाँ पे सही है। सेठ से सेठानी, ये भी सही है। आगे चलिए, किस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है? पहला दिया कर्ता कर्त्री, पहला ही गलत है आपका। सम्राट से सम्राज्ञी, हंस से हंसिनी, विधाता से विधात्री, ये तीनों सही है। अब यहां पे बता दो, कर्ता का अगर हम स्त्रीलिंग बनाएंगे तो क्या बनेगा? क्या बनेगा? ये बनेगा कर्त्री। ऑप्शन ए सही रहेगा। आगे चलिए, इनमें से स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। ससुराल, इंद्राणी, दर्शन और भक्ति। अभी स्त्रीलिंग शब्द कौन सा नहीं है यहां पे आपको बताना है। ससुराल स्त्रीलिंग है, इंद्राणी स्त्रीलिंग है, दर्शन नहीं है स्त्रीलिंग। ये आपका स ऑप्शन सही रहेगा। और भक्ति भी स्त्रीलिंग है यहाँ पे। आगे चलिए, किस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है?
पहला है आपका व्याख्याता व्याख्यात्री, पहला ही गलत है। निर्माता निर्मात्री सही है, भेड़ का मेंढा सही है, स्वामी का स्वामिनी सही है। अब यहाँ पे बताइए व्याख्याता का क्या होता है? व्याख्याता का लिंग परिवर्तन अगर हम करेंगे तो ये पदनाम है, इसका व्याख्याता ही होगा मित्रों, व्याख्याता ही बनेगा, तो ऑप्शन एस सही रहेगा। बीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? सौंदर्य, सौंदर्यता, सुंदरी या सौंदर्यकरण। सुंदर का सुंदरी होगा, सभी को पता है, सही ऑप्शन सही रहेगा। इक्कीस नंबर है, प्रिय का स्त्रीलिंग होगा। बताइए मित्रों, प्रिय का स्त्रीलिंग प्रियाणी होगा, प्रिया होगा, प्रियतम होगा या प्रिय होगा? प्रिय का होगा आपका प्रिया, क्या होगा? प्रिया होगा मित्रों। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए आपका ब सही है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि इस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है। मित्रों हमारी क्लासें स्पीड के साथ होती है, यह नहीं है कि आराम से धीरे धीरे आपको है ना तीस क्वेश्चन के अंदर तीस मिनट लगा दे, नहीं मित्रों, सत्तर क्वेश्चन देंगे तीस मिनट में, डबल अध्ययन होगा आपका इनसे। तो स्पीड के साथ देखिए आप इनको, किस विकल्प में सही लिंग परिवर्तन नहीं हुआ है? किसमें नहीं हुआ है मित्रों? पहला है हिरण, हरि, हिरणी सही है, भगवान भगवती सही है, जेठ जेठानी सही है, मगरमच्छ नर मगरमच्छ। मित्रों मगरमच्छ का यहां पे देखिए आप, ये सही ऑप्शन नीचे है इसलिए मैंने पहले पढ़ दिया है। मगरमच्छ आपको जो दिया है ना, इसका अगर हम स्त्रीलिंग बनाएंगे, ये पुल्लिंग है तो इसका क्या बनेगा? मादा मगरमच्छ बनेगा, मादा मगरमच्छ बनेगा। ये इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके लिए, मगरमच्छ पुल्लिंग होता है, तो यहां पे द ऑप्शन सही है। आगे चलिए, हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? इतनी देर से पढ़ क्या रहे हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक पुल्लिंग एक स्त्रीलिंग। ऑप्शन एस सही है आपका। आगे चलिए, निम्न में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? विधवा, कोयल, नंदोई और बिल्ली। विधवा स्त्रीलिंग है, कोयल स्त्रीलिंग है, नंदोई आपका पुल्लिंग है। ये देखिए सही ऑप्शन सही रहेगा, और बिल्ली भी स्त्रीलिंग है। जैसे कोयल, बिल्ली, मैना, मक्खी, चील, घोरैया, ये सभी क्या होते हैं? नित्य स्त्रीलिंग होते हैं। लेकिन जैसे कोवा है, केचुआ है, चित्ता, तोता, उल्लू, ये क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। आगे चलिए, इनमें से कौन सा शब्द सदैव पुल्लिंग में होता है? बाघ, घोड़ा, नातिन और केंचुआ। पुल्लिंग में सदैव इनमें से कौन सा काम में लिया जाता है मित्रों? बाघ, बाघ का बागिन हो जाता है, बाघ है, बाघ का बागिन हो जाएगा आपका। दो नंबर पे देखिए घोड़ा, दो नंबर पे क्या है आपके? घोड़ा दोस्तों, घोड़ा का भी घोड़ी होता है। नाती का नाती, यहाँ पे नातीन दिया है तो नातीन का नाती होता है। बचा क्या आपका? केंचुआ। केंचुआ हमेशा पुल्लिंग में ही प्रयुक्त होता है मित्रों। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो गया? दस सही हो गया। आगे चलिए, निम्न में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? अरहर, श्रीलंका, चील और दाल। यहाँ पे पूछा पुल्लिंग शब्द कौन सा है? अरहर, श्रीलंका। श्रीलंका आपका पुल्लिंग है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? यानी लिंग से रिलेटेड क्वेश्चन हमने देख लिए, अब वचन के क्वेश्चन आएंगे। वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक वचन और बहुवचन। ऑप्शन एस सही रहेगा। एक वचन जो एक का ही बोध कराए, बहुवचन जो अनेक का बोध कराए। आगे चलिए, बहुवचन किसे कहते हैं? यहां पर आ गई परिभाषा। शब्द के जिस रूप से वस्तु की संख्या का बोध हो, शब्द के जिस रूप से किसी जाति का बोध हो, शब्द के किसी रूप से किसी वस्तु का बोध हो, शब्द के किस रूप से अनेक वस्तुओं का बोध हो। बहुवचन दो या दो से अधिक वस्तुओं का बोध कराना ही क्या है? बहुवचन है दोस्तों। आगे चलिए, नेक्स्ट है, पुस्तक का बहुवचन रूप क्या होगा? यह बहुत अच्छा क्वेश्चन मैं बनाया आपके सामने। पुस्तक का बहुवचन क्या होगा? यहां पर इसी प्रकार का एक क्वेश्चन है जो आया हुआ है आपका पहले, वो आया हुआ है दाल से आया हुआ है एग्जाम में। ये बता दो इसका, पुस्तक का होगा पुस्तकें, पुस्तकें, और दाल का क्या होगा? दालें होगा, दालें। इसी प्रकार राह का भी आ सकता है, राह का होगा राहें, राह का राहें। कलम का आए तो कलमें, दीवार आए तो दीवारें, रात आए तो रातें। आगे चलिए तीस नंबर देखिए, निम्न में से बहुवचन बताना है आपको। किताब, लोग, सामान और लेखक। यहां पर देखिए कुछ नित्य बहुवचन शब्द होते हैं जिनमें देखिए आप लोग, आपका लोग है, आप है, प्राण है, होश है, ये सभी क्या होते हैं? जैसे समाचार, हालचाल, हस्ताक्षर, ये क्या सभी नित्य बहुवचन होते हैं, ये हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होते हैं। आगे चलिए नेक्स्ट, एक वचन बताइए यहाँ पे, निम्न में से एक वचन है जनता, प्राण, नियम और लताएं। मित्रों कुछ नित्य एक वचन शब्द होते हैं, जैसे आपका यहाँ पे जनता दिया है, सामान होता है, सामान, इसके अलावा प्रेम, प्रेम एक वचन होता है, मोह एक वचन होता है, सत्य, झूठ, पुलिस, पुलिस आपका एक वचन होता है हमेशा, भीड़ एक वचन होता है आपका हमेशा भीड़। इसके अलावा दूध घी, दूध घी या पानी, आग या वर्षा, ये नित्य एक वचन होते हैं मित्रों। क्या होते हैं? एक वचन होते हैं। सोना चांदी, टिन, हवा, ये सभी क्या होते हैं? नित्य एक वचन होते हैं। आगे चलिए, इस विकल्प में एक वचन बहुवचन का सही जोड़ा है लड़का लड़की, क्या सही जोड़ा पूछा ना, तो लड़का का लड़की यहाँ पे तो क्या लिंग परिवर्तन हुआ है, तो ये तो नहीं है। अध्यापिका, अध्यापिका, अध्यापकों, क्या सही है मित्रों ये? ये भी आपका गलत है। कागज, कागजात, ये भी आपका गलत है। बताएंगे अभी इनका क्या होगा। स्कूल, स्कूलों, ये सही है आपका। स्कूल का स्कूल होता है बहुवचन, तो द ऑप्शन सही है। यहां पे हम बात कर ले लड़का का क्या होगा। चलो हम बात करते हैं कि यहां पर लड़का दिया है तो लड़के के दो बनेंगे, एक तो लड़के भी बन सकते हैं लड़का का लड़के, दूसरा लड़कू भी बन सकता है ना मित्रों, लड़कू, ये दो बन सकते हैं। इसी प्रकार आपको दिया है अध्यापिका, अध्यापिका का अध्यापिकाओं होगा, क्या होगा? अध्यापिकाओं, यह बनेगा बहुवचन इसका अध्यापिका का। बचा क्या? कागज, और कागज का होगा आपके कागजू, क्या होगा? कागजू दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट है साधु शब्द का बहुवचन रूप बताइए, यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। साधु का बहुवचन, साधुएं, साधु, साधु या कोई नहीं। साधु का बहुवचन होगा साधु, ऑप्शन बी यहाँ पे सही है आपका। आगे चलिए, नारी का बहुवचन रूप क्या होगा? नारी का नारियां। अब यहां पर मात्राओं का फर्क बन सकता है दोस्तों, जो हमारी यहाँ पे रह के मात्रा लगी हुई है ई की, वो ध्यान से देखें, छोटी ई है बड़ी ई है, वो देखकर आपको उत्तर देना है यहाँ पे। और यहीं पर हम क्या कर देते हैं, गलती कर देते हैं। यहाँ पर ब और ए ऑप्शन उल्टा नीचे हो, हो रखा है दोस्तों। तो देखिए नारी का अगर हम बहुवचन बनाते हैं, इकारांत है तो ईया में बदला जाता है इसको, इकारांत है तो ईया के अंदर इसके आगे क्या लगाया जाता है, ईया। अब देखिए नारी का अगर हम बनाएंगे तो नारी का क्या बनेगा मित्रों, नारी का बनेगा नारिया, नारियां। ये देखिए तो यहां पे कौन सा सही हो रहा है, ये ए ऑप्शन सही हो रहा है। आगे चलिए, गुरु का बहुवचन होगा, बता दो, ये तो बहुत सिंपल है। गुरु का बहुवचन क्या होगा आपको पूछा है। गुरु का बहुवचन, गुरु का होगा गुरुजन दोस्तों। ये बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुधी से सुधीजन, छात्र से छात्र वर्ग, हम से हम लोग, लेखक से लेखक वृंद, नेता से नेतागण, कवि से कवि लोग, शिक्षक से शिक्षकगण, भक्त से भक्तजन, युवा से युवा वर्ग, मंत्री से मंत्रिमंडल। ये क्या बहुवचन है। आगे चलिए, किस विकल्प में एक वचन है? एक वचन किसके अंतर्गत दिया गया है? उन्होंने, तुमको, उनकी, उसने। उन्होंने मतलब बहुत का बोध हो रहा है, तुमको, तुम में एक थोड़े और भी हो सकते हैं, उनकी ये भी हो सकते हैं, उसने, ये एक का बोध करा रहा है, तो उसने में क्या है, एक वचन है, समझे आप। आगे चलिए, नेक्स्ट है आपको किस विकल्प में एक वचन बहुवचन का जो जोड़ा है वो गलत है। पहला दिया माता माताएं, दूसरा दिया ऋतु ऋतुएं, वधु वधुएं और कुटिया कुटिया। अब यहां पर देख लेना मित्रों, यहां पर जो आपको लगेगा ना, वो मात्राएं जो लगती है उनमें फर्क मिलेगा। जो आपको यहां पर देखिए, आप स ऑप्शन में क्या दिया है आपको, स ऑप्शन में देखिए वधुएं, यहां पर मिस्टेक है, वधुएं सही रूप में इस प्रकार लिखा जाता है, तो यहां पे ऑप्शन स सही हो गया। आगे चलिए, कि इस विकल्प में एक वचन और बहुवचन का जो जोड़ा है वो सही है दोस्तों। खेती खेतीहर सही है, बच्चा बच्चे सही है, रात रातें ये भी सही है, वकील वकला। मित्रों अगर हम बात करें वकला, वकला की, तो ये फारसी भाषा में है वो बहुवचन, लेकिन फारसी भाषा में हम क्या पढ़ रहे हैं, हिंदी पढ़ रहे हैं। और हिंदी में वकील जो आपको यहां पर दिया गया है, इसका क्या होगा, वकीलों होगा। क्या होगा, वकीलों होगा। तो आपका द ऑप्शन सही हो गया यहाँ पे। आगे चलिए, अनेक लोगों के लिए संबोधन शब्दों में मात्रा लगेगी। अनेक लोगों के लिए आप संबोधन करना चाहते हैं तो वहां पर कौन सी मात्रा लगेगी, आप लगाते हैं ये और हो जाता है गलत, जबकि होती कौन सी है, ये मात्रा होती है। जैसे मैं यहां पे लिख दूं कि वायु, यहां पे देखिए, चलो छोड़ो इसको, वायु की बहनू, इसमें देख लो कौन सी मात्रा लगी है, तो ये आपका स ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट में, किस विकल्प में एक वचन बहुवचन का जो जोड़ा है वो गलत है, वो आपको बताना है। दिया आपको है लड़की का लड़कियां, सही है। खरबूज, खरबूज का खरबूजाऊं, खरबूज ब ऑप्शन नीचे है थोड़ा सा, यहाँ पे देखना, खरबूज, खरबूज का खरबूजाऊं, क्या सही है मित्रों? ये खरबूज है तो इसका बहुवचन होगा खरबूजू, क्या होगा, खरबूजू, यह होगा आपका, यही गलत है यहाँ पे, तो ब ऑप्शन सही है। चू, चुआ चूहू, दवाई दवाइयां, ये सही है। आगे चलिए, मेरे रिक्तिस्थान तुम सब यहाँ आओ, रिक्तिस्थान के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। अब बाई लगाना है आपको रिक्तिस्थान में, लेकिन बाई लगेगा कौन सा वो बताना है। भाइयों, भाई, भाईजनों या भाई, भाइयों, कौन सा लगे। अभी अभी मैंने आपको बताया था पहले बहुवचन लगाने के लिए संबोधन के समय, तो मेरे आगे देखिए ये संबोधन का चिन्ह लगा हुआ है ना यहाँ पे, तो संबोधन का जहां पर होता है वहां पर भाइयों लिखा जाता है। यहां पर आप देख लो ये द ऑप्शन आपका सही हो गया। आगे चलिए नेक्स्ट है आपका, मजदूरों के लिए 50 पहुंचाओ, रिक्तिस्थान के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पे मजदूरों के लिए रोटी पहुंचानी है तो रोटी है, इसका आपको बहुवचन बनाना है। मजदूरों के लिए 50, 50 बहुवचन, तो बताइए क्या आएगा, रोटी, रोटियों, रोटियां या रोट, क्या आएगा? रोटी का बहुवचन क्या बनेगा? रोटी का बहुवचन बनेगा रोटियां। ये देखिए आपका, तो आपका सही ऑप्शन सही हो गया। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, मेरे आते ही पिंजरे से उड़ गई चिड़िया, चिड़िया, चिड़ियों या चिड़ियाएं, कौन उड़ गई? मेरे आते ही पिंजरे से उड़ गई, बताइए मित्रों, क्या चिड़िया उड़ गई? नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा का बहुवचन होगा। आगरा का बहुवचन क्या होगा? आगरे, आगरू, आगरे या कोई नहीं? आगरा का बहुवचन आगरा ही होगा। तो यहां पे देखिए कोई नहीं, द ऑप्शन सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट में, दादा का बहुवचन क्या होगा? दादा का बहुवचन क्या होगा? मित्रों पारिवारिक जो आकारांत शब्द आते हैं, यानी अंत में आकारांत मतलब अंत में आपको आ की मात्रा मिले, जैसे चाचा, जैसे नाना, समझे आप, जैसे बाबा, ये पारिवारिक आकारांत है ना, यहाँ पे आग की ध्वनि मिल रही है आपको, यहाँ पर आग की ध्वनि मिल रही है, यहाँ पर आग की ध्वनि मिल रही है, दादा दिया है तो यहाँ पर भी आपको अंत में आग की ध्वनि मिल रही है। आकारांत शब्द है, ये समान रहते हैं मित्रों, क्या रहते हैं? समान रहते हैं। अब यहाँ पे कुछ अपवाद है वो मैं बताऊंगा आपको। तो यहाँ पे दादा का बहुवचन दादा ही होगा, कोई नहीं। अब देखिए कुछ जो है, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया भांजा, ये एक पारिवारिक शब्द है और आग की ध्वनि आ रही है, लेकिन ये क्या है, एक अपवाद है, इसका क्या हो जाते हैं, भांजे हो जाता है, बहुवचन बन जाता है। साला, साला भी यहाँ पे आकारांत मिल रहा है, लेकिन इसका बहुवचन बनाएंगे तो साले बन जाएगा। चलो इसको छोड़ो, एक भतीजा बनता है, भतीजा का बहुवचन बनाओ क्या बनेगा, भतीजे। तो ये कुछ ऐसे शब्द है जो क्या होते हैं, अपवाद स्वरूप काम में करते हैं। आगे चलिए छियालीस है, क्रिया की अवस्था का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? क्रिया की अवस्था का बोध कराते हैं वो काल कहलाते हैं। और काल तीन प्रकार के होते हैं, वर्तमान काल, दूसरा भूतकाल और तीसरा भविष्य काल, भविष्यत काल या भविष्य काल, ये काल दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट में, राम पढ़ता है वाक्य में काल है, राम पढ़ता है, इसमें काल कौन सा है दोस्तों? तो राम पढ़ रहा है, यहां पे पढ़े पढ़ता है मतलब बात वर्तमान की हो रही है, लेकिन वर्तमान के भी तो बहुत भेद है, पांच भेद है वर्तमान के। पहला है सामान्य वर्तमान काल, जिसके अंदर क्रिया के प्रस्तुत समय में ही कार्य होने का बोध होता है, और ऐसे वाक्यों के अंत में आपको ता, ती, ते मिलेगा। तो यहां पे देखिए राम पढ़ता है, ता है, ती है, ते हैं, तो यहां पे कौन सा हो गया, सामान्य वर्तमान काल हो गया आपका। दूसरा होता है अपूर्ण वर्तमान काल, जब क्रिया लगातार हो रही हो, मतलब वर्तमान काल में क्रिया जारी है, कार्य पूर्ण नहीं हुआ है, वहां पर अपूर्ण वर्तमान काल होगा, अपूर्ण वर्तमान काल होगा। वाक्य के अंत में मिलेगा रा है, रही है, रहे हैं, ये दोस्तों। तीसरा होता है पूर्ण वर्तमान काल, जब हो रही क्रिया पूर्ण संपन्न हो जाए, जिस समय हम बात करें उसी समय, तो वहां पर पूर्ण वर्तमान काल होगा। चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका है, है लगेगा आगे। जैसे राम पढ़ चुका है तो यहां पे पूर्ण वर्तमान काल होगा। चौथा होता है संदिग्ध वर्तमान काल, जब वर्तमान की जो क्रिया है उस पर हम क्या करें, संदेह में या पूर्ण नहीं हुई है तो उसे संदिग्ध वर्तमान कहते हैं। जैसे राम पढ़ रहा होगा, पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है हमें संदेह उस पे, लेकिन वह बात तो वर्तमान की हो रही है, तो संदिग्ध वर्तमान काल। और पांचवा होता है संभाव्य, जब वर्तमान काल में जो क्रिया है उसके होने का अनुमान हम लगाएं, संभावना करें कि वर्तमान काल में हो गई है, समझे आप, तो वहां पर होगा संभाव्य। जैसे सीता गई होगी, राम ने पढ़ा होगा, राम ने पढ़ा हो, तो ये क्या आपके, ये है संभाव्य वर्तमान। तो ये वर्तमान के पांच भेद। आगे चलिए अड़तालीसवां, श्याम क्रिकेट खेल रहा होगा, होगा किसके साथ आएगा बताइए मित्रों। होगा यानी कि राम श्याम है जो क्रिकेट खेल रहा होगा, बात वर्तमान की हो रही है मित्रों, होगा, लेकिन है क्या संभावना है, खेल रहा है खेल नहीं रहा है पता नहीं है हमें, तो क्या है यहाँ पे संदिग्ध वर्तमान काल है। आगे चलिए, मैच खत्म हो गया है, हो गया है, अब यहां पे बताओ हो गया है, यहां पे देखिए गया, ता है ती है ते हैं, या गया, या है ये है ये, तो यहां पे आपका हो जाएगा सामान्य वर्तमान काल। आगे चलिए नेक्स्ट में, गाय है जो प्यासी है, गाय प्यासी है, यहां पर भी कौन सा होगा, सामान्य वर्तमान काल होगा। नेक्स्ट है शायद वर्षा आएगी, वाक्य में काल बताइए, शायद वर्षा आएगी, हम संभावना है हमें, ये तो यही नहीं कि वर्षा आ रही है या पक्की वर्षा आएगी, शायद आएगी, आ भी सकती है नहीं भी आ सकती है, मतलब संभाव्य वर्तमान काल है। नेक्स्ट आपका राम ने पाठ पढ़ा, राम ने पाठ पढ़ा, वाक्य में काल बताइए मित्र, राम ने पाठ पढ़ा कब, पहले ही पढ़ लिया, मतलब है तो भूतकाल, है तो भूतकाल, लेकिन भूतकाल के तो कितने भेद पढ़े थे हमने, पहले पहले ही प्रश्न में छह भेद पढ़े थे। अब देखिए यहां पे राम ने पाठ पढ़ा, यहां पर आपको क्या, जब क्रिया भी बीते समय में ही संपन्न हुई है क्या? हुई है दोस्तों, तो सामान्य भूतकाल हो गया। आगे चलिए नेक्स्ट में, यदि राम नहीं आया होता तो हम कार्य संपन्न नहीं कर पाते। वाक्य में काल आपको बताना है। यदि राम नहीं आया, अगर आपको ऐसा मिले, अगर मिले कहीं पर वाक्य में, मगर मिले, यदि मिले, तो यहां पर हमेशा आपको करना है हेतु हेतु मत भूतकाल दोस्तों। क्रिया यहां पे भूतकाल। देखिए यदि राम नहीं आया होता हम कार्य संपन्न नहीं कर पाते, यानी कार्य संपन्न हो चुका, भूतकाल की बात हो रही है, समझे आप? तो यह है दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट है, शायद रमेश कल चेन्नई चला गया, चला गया होगा, तो होगा, कल चेन्नई चला गया होगा, मतलब भूतकाल की बात हो रही है, भूतकाल है आपका यहां पर, लेकिन बात किसकी हो रही है? वो हो रही है कि भूतकाल में कौन सा है, सामान्य नहीं है, अपूर्ण नहीं है, हेतु हेतु मद नहीं है, यहां पे संदिग्ध है, संदिग्ध है। क्यों? शायद गया नहीं गया उसकी बात नहीं हो रही है, बात भूतकाल की कह रहा अगला बंदा हमको, लेकिन ये नहीं कह रहा कब पक्का गया या यहीं पर है, ये कह रहा है शायद रमेश कल चेन्नई गया, मतलब संदिग्ध भूतकाल है। आगे चलिए, पंकज नागौर गया है, वाक्य में काल कौन सा है? पंकज नागौर गया है, पंकज नागौर गया है। देखिए यहां पे नागौर पंकज है जो नागौर गया है, मतलब निकट का बोध, गया ही है, निकट का बोध। और निकट का बोध कौन कराता है? आसन बोध कराता है, आसन। तो यहां पे आपका आसन भूतकाल हो गया। आगे चलिए, क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय में संपन्न होने का बोध हो, आने वाले आगे के समय में संपन्न होने का बोध हो जो क्रिया है उसका, तो बताइए क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय में संपन्न होने का बोध हो वहां पर भविष्य काल होगा। आगे चलिए नेक्स्ट में, शायद कैलाश कल जयपुर जाएगा, कैलाश है जो शायद कल जयपुर जाएगा, तो यहां पे कौन सी होगी? अब यहां पे हम बात जाएगा मतलब बात है वो भविष्य काल की है, लेकिन भविष्य काल के प्रकार होते हैं तीन। पहला है सामान्य, सामान्य भविष्य काल, दूसरा है संभाव्य भविष्य काल, और तीसरा है वो होता है हेतु हेतु मद वाला, हेतु हेतु मद भविष्य काल। सामान्य, सामान्य रूप से क्रिया के भविष्य में होने का बोध, एक जो क्रिया है वो सामान्य होगी। संभाव्य क्रिया के जिस रूप में एक संभावना मिले हमें, शायद राम क्रिकेट खेलेगा, तो वहां पर एक संभावना मिल रही है। और हेतु हेतु मद, जब भविष्य में क्रिया संपन्न होने का कोई अन्य कारण हो यानी हेतु हो, वहां पर हेतु हेतु मद होगा। अब देखिए यहाँ पे शायद है कैलाश कल जयपुर जाएगा, मतलब संभावना है, संभाव्य, बे ऑप्शन हो गया ना आपका सही यहां पे। आगे चलिए नेक्स्ट में, बिना साथ चलेगी तो रीता भी जाएगी, वाक्य में काल है, बिना अगर साथ चलेगी हमारे तो कौन जाएगी? रीता भी जाएगी। बिना साथ चलेगी तो रीता भी जाएगी। कौन सा है यहां पे? बात भविष्य की हो रही है, साथ जाएगी। लेकिन यहां पे देखिए, यहां पर हेतु हेतु मद है मित्रों, कारण है, कारण है बिना साथ चलेगी। देखिए यहां पे बिना साथ चलेगी तो ही रीता जाएगी, रीता भी जाएगी। कारण दिया ना रीता क्यों जाएगी, तो हेतु हेतु मद भविष्य काल होगा। आगे चलिए, अब मैं क्या करूं, वाक्य में काल है, अब मैं क्या करूं, संभावना नहीं है, संभाव्य काल होगा उसके पास, फिक्स चीज नहीं बताई है उसने, तो संभाव्य भविष्य काल होगा। नेक्स्ट है, तुम क्या तुम कल बीकानेर जाओगे, क्या कल तुम बीकानेर जाओगे, तो इसके अंदर पूछा गया है एक पर्सन के रूप में, तो यहां पर ना तो कोई संभावना है ना कोई कारण दिया, मतलब सामान्य भविष्य काल है। नेक्स्ट में चलिए, यदि आप साथ चलो तो काम हो जाएगा, वाक्य में काल है, यदि आप साथ चलो तो काम हो जाएगा, यहां पे कौन सा है? यदि आप साथ चलो तो काम हो जाएगा, कारण, काम होने का कारण उसको बताया कि अगर आप साथ चले तो, मतलब हेतु हेतु मद भविष्य काल है। नेक्स्ट है, सिपाही रात को पहरा देता है, वाक्य में बताइए, सिपाही रात को पहरा देता है, तो यहां पर ना तो कोई संभावना व्यक्त की गई है ना यहां पर कोई कारण बताया गया, मतलब सामान्य वर्तमान काल है दोस्त। क्या सही है? सिपाही रात को पहरा देता है तो बात तो वर्तमान की है ना, तो वर्तमान काल है। नेक्स्ट है आपका, जब आप वहां जाओगे तो मुझे भी बुला लेना। बताइए मित्रों, जब आप वहां जाओ तो मुझे बुला लेना। अब यहां पर बताना है, पहली बात तो यहां पे वर्तमान काल है और चारों ऑप्शनों में वर्तमान ही है तो वर्तमान ही है आपका। अब देखिए दूसरी बात यहां पर करें, जब आप वहां जाओ तो मुझे भी बुला लेना, एक संभावना है कि आप जब भी जाओ मुझे बुला लेना, तो संभाव्य वर्तमान काल हो गया। नेक्स्ट है आपका, कहीं बारिश आई होगी तभी ठंडी आ आ चल रही है, ठंडी हवा चल रही है, आ की जगह हवा है मित्रों, ठंडी हवा चल रही है, चल रही है। बताइए वाक्य में कौन सा काल बन रहा है यहाँ पे? कहीं बारिश होगी तभी तो ठंडी हवा, कहीं बारिश होगी आई होगी, मतलब बात भूतकाल की कर रहा है। अब देखिए आगे है भूतकाल का कौन सा प्रकार है वो आपको बताना है। तो यहां पे आपको एक संभावना व्यक्त है, कहीं पर बारिश हुई होगी तभी तो ठंडी हवा आ रही है, ये कारण बता रहा है ना, तो मतलब संदिग्ध भूतकाल है ये। नेक्स्ट में चलिए, यदि वह परिश्रम करता तो अवश्य सफल होता, वाक्य में काल बताइए।
वह परिश्रम करता तो सफल होता, मतलब फेल हो चुका है वो, बात भूतकाल की हो गई है, कहने का मतलब मेरा भूतकाल की हो गई है। अब भूतकाल में कौन सी है वो तो हमें बतानी पड़ेगी। तो देखिए यदि वह परिश्रम करता तो वह उससे, यानी परिश्रम कारण, और ये देखिए उसका वाक्य मतलब हेतु हेतु मत भूतकाल है यहाँ पे। नेक्स्ट में चलिए, सरोज खेल रही है वाक्य में काल बता दीजिए। सरोज खेल रही है वाक्य में काल है, सरोज खेल रही है वर्तमान में काम कर रही है, खेल रही है, तो सामान्य वर्तमान काल हो गया यहाँ पे, ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो गया। नेक्स्ट में चलिए आपका नेक्स्ट है आपका किस विकल्प में संदिग्ध भूतकाल है। संदिग्ध भूतकाल देखिए किसमें, गरिमा गाना गाती है, सेजल खाना बना रही होगी, अबे ऑफिस में काम कर रहा होगा, चाचा जी शायद जयपुर जाए। अब यहां पे पूछा भूतकाल, देखिए यहां पे देखिए गरिमा खाना खा गाना गाती है, यहां पे कोई संभावना नहीं है। सेजल खाना बना रही है, यहां पे संभावना है, खाना बना रही होगी, और यहां पे देखिए अब्बे ऑफिस में काम कर रहा होगा, दोनों भूतकाल से हैं, समझे आप। अब्बे ऑफिस में काम कर रहा होगा, सेजल खाना बना रही होगी, चाचा जी शायद जयपुर जाएं, जाएं मतलब ये तो भविष्य की बात हो रहा है। तो यहाँ पे दोनों वाक्य है ना आपके, ये भू, क्या भूतकाल के है क्या? देखिए सेजल खाना बना रही होगी, यह है भूतकाल का आपका। अब देखिए अब्बे ऑफिस में काम कर रहा होगा, वर्तमान ही बात है, अब्बे ऑफिस गया तो काम करेगा। अब सेजल खाना बना रही होगी, यहां पर क्या है, संदिग्ध है दोस्तों, भूतकाल की क्रिया के साथ संपन्न हो रही है ये क्रिया, भूतकाल, क्योंकि वो खाना बनाती बनाती वर्तमान में आ गई है, तो यहां पर क्या होगा, संदिग्ध भूतकाल होगा दोस्तों। तो वह ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, रीमा निबंध प्रतियोगिता में भाग लेगी, वाक्य में काल बताना है। रीमा है जो निबंध प्रतियोगिता में भाग लेगी, भविष्य में लेगी, और भविष्य में तीन ही भविष्य, सामान्य, संभाव्य और हेतु हेतु मद। रीमा निबंध प्रतियोगिता में भाग ले, कोई संभावना नहीं व्यक्त की गई कि शायद ले, वो तो कुछ है नहीं, ये मतलब संभाव्य तो नहीं है। हेतु हेतु कोई कारण भी यहाँ पे नहीं दिया गया है कि इस कारण से लेगी, मतलब सामान्य भविष्य काल है। आगे चलिए, मैं उसको जितना पैसा देता था वह उतना ही ले लेता था, वाक्य में काल बताइए। मैं उसको जितना दूं वो ले ले, मैं उसको जितना पैसा देता था वह उतना ही ले लेता था। कौन सा है यहाँ पे? आसन भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, हेतु हेतु मत भूतकाल या संदिग्ध भूतकाल? यहाँ पर अपूर्ण भूतकाल बन रहा है आपका। और अंतिम क्वेश्चन की ओर चलिए मित्रों, कैसी लगी आज की ये टेस्ट सीरीज कमेंट करके बता दीजिए। उसकी इच्छा थी कि वह एक आईएएस ऑफिसर बने। बता दे यहाँ पे कौन सा है। उसकी इच्छा थी कि वो एक आईएएस ऑफिसर बने। अपूर्ण वाक्य बन रहा है, कोई यहाँ पर पूर्ण क्रिया नहीं हो रही है, मतलब अपूर्ण भूतकाल है। वह ऑप्शन सही है यहाँ पे। ये थे सत्तर क्वेश्चन काल, वचन, लिंग से रिलेटेड। एक बार कमेंट करके सभी साथी कमेंट करके बता दे मेरे को किसी प्रकार प्रतिदिन क्लासें हिंदी व्याकरण की शुरू रखें। अगर आपको पसंद आई है तो शेयर करके बता देना दोस्तों, शेयर करना अधिक से अधिक, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल इसी समय, आप सभी को तब तक बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।